बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, Salaar Khan here. और आज आपको बताते हैं जी properties of vector product. Vector product पिछली वीडियो में समझ गए, नहीं देखा तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है जी। मैं ये अज्यूम करता होता हूँ कि मैं अगर ये वीडियो बना रहा हूँ तो प्रीवियस आप ऑलरेडी देख चुके हैं और समझ चुके हैं जी। तो vector product क्या होता है? वेक्टर को वेक्टर के साथ मल्टीप्लाई करें, आंसर आपका वेक्टर आता है। उसका magnitude क्या होता है समझ आ चुका हूं, उसकी डायरेक्शन क्या होती है from the right hand rule आप समझ चुके हैं। आज कुछ प्रॉपर्टीज देखते हैं जी। The properties of what? Properties of cross product या vector product. The properties. अच्छा जी, थोड़ा सा स्पीड लगाएंगे आज क्योंकि जरा जल्दी में हूं, कहीं पे जाना है। Number one is what? Number one that the cross product is anti commutative. और एंटी कम्यूटेटिव बेसिकली आप सीख चुके हैं फ्रॉम the previous video कि ए क्रॉस बी जो है, ए क्रॉस बी जो है वो बेसिकली इक्वल होता है minus of B cross A के। और ये आप सीख चुके हैं कि ये क्यों होता है, क्योंकि डायरेक्शन उसकी ऑपोजिट आ जाती है। अगर दोबारा समझना चाहते हैं तो मैं दोबारा बता देता हूं जी। अगर ये एक वेक्टर ए है और अगर ये एक वेक्टर बी है, इन दोनों को आपने क्रॉस करना है, तो ए की डायरेक्शन में आप हाथ को रखें, बी की तरफ रोटेट करें, ए क्रॉस बी आउटवर्ड आ गया। आउटवर्ड हम इसको जो है तो अपवर्ड से रिप्रेजेंट करेंगे। अब बी क्रॉस ए आपको चाहिए तो बी की डायरेक्शन में स्ट्रेच करें, ए की तरफ रोटेट करें, इनवर्ड रिजल्टेंट आएगा। इसका मतलब है कि बी क्रॉस ए जो है वो डाउनवर्ड होगा। तो आप देखें कि इन दोनों का magnitude तो सेम है मगर जो डायरेक्शन है वो ऑपोजिट है, और उस ऑपोजिट डायरेक्शन को शो करने के लिए मैंने इधर एक नेगेटिव साइन लगाया हुआ है। समझ आई? अब एंटी कम्यूटेटिव ये डायरेक्शन में है, ठीक है। magnitude जो है वो दोनों के सेम है। ए क्रॉस बी का जो magnitude है वही magnitude बी क्रॉस ए का भी होगा। सेकंड जो प्रॉपर्टी है of course distributive over addition है। अब आप ये खुद से भी कर सकते हैं जी कि ए क्रॉस बी प्लस सी है, यानी पहले ऐड करें फिर क्रॉस करें, तो ये इक्वल होगा A cross B plus A cross C के, यानी पहले क्रॉस करें दोनों को फिर ऐड करें, तो इसको हम distributive property कहते हैं। नंबर 3 प्रॉपर्टी को इन्होंने नाम क्या दिया हुआ है जी, कोलिनियरिटी। जो आप चेक करते हैं, चले मैं बता देता हूं जी कोलिनियरिटी में क्या होगा।
Collinear वो vectors होते हैं जो अलॉन्ग the same line होते हैं। तो अलॉन्ग the same line या तो पैरेलल हो सकता है जिसमें थीटा 0 है, या फिर एंटी पैरेलल हो सकता है जिसमें थीटा 180 डिग्रीज है। तो दोनों में अगर आप देखें, तो आपका जो cross product आएगा वो 0 आएगा, या फिर आप इसको कहेंगे जी कि ये नल वेक्टर आएगा, ये नल वेक्टर आएगा। क्यों? क्योंकि नल वेक्टर मैं आपको बता चुका हूं जी ये इक्वल होगा A B sine of theta के, और साइन ऑफ 0 क्या आता है जी, 0 आता है, साइन ऑफ 180 भी 0 आता है, तो A into B into 0 into n unit vector. फिर अगर आप 0 इंटू एन यूनिट वेक्टर करेंगे तो मैंने आपको बताया था कि scalar number multiplied with a vector has to be a vector, तो इसलिए हम 0 वेक्टर को इंट्रोड्यूस करते हैं। ये थर्ड प्रॉपर्टी है। फिर अगर आप परपेंडिकुलरिटी को देखें तो परपेंडिकुलर वेक्टर अगर हो तो उनका जो cross product होगा वो मैक्सिमम होगा, क्योंकि परपेंडिकुलर में थीटा 90 होता है और साइन ऑफ 90 जो है तो वो 1 होता है। तो इसका मतलब है कि ए क्रॉस बी जो होगा वो सिंपल प्रोडक्ट होगा of the two magnitudes A B n unit vector. Definition इधर मैं ज़रा लिख लेता हूँ। ए क्रॉस बी की जो डेफिनेशन हमने पढ़ी थी वो था ए का मैग्नीट्यूड, बी का मैग्नीट्यूड और sine of the angle between them. ये हो गए जी आपके चार प्रॉपर्टीज। अब क्या करें जी, नेक्स्ट आप करें with itself. Cross product of a vector with itself is zero. With itself, अगर एक वेक्टर का अपने आप के साथ देखें तो वो जीरो होगा, और जीरो अगेन नहीं होगा जी, नल वेक्टर होगा। अब इसमें आपने ख्याल रखना होता है किस तरह होता है। अगर मैं कहता हूं ए क्रॉस ए, तो देखिए ए का मैग्नीट्यूड फिर ए का मैग्नीट्यूड और साइन एंगल क्या होगा, जीरो होगा कि नहीं होगा, n unit vector. Sine of 0 0 होता है कि नहीं होता, a squared into 0 into n unit vector, 0 into n unit vector, again null vector. ये विद इटसेल्फ आ गया, परपेंडिकुलर में भी आ गया, पैरेलल में भी आ गया, एंटी पैरेलल में, anti commutative distributive. Unit vectors की बात करते हैं जी, cross product of unit vectors. तो यूनिट vectors एक तो सिमिलर हो सकते हैं और दूसरा जो है तो वो डिससिमिलर हो सकते हैं। तो पहले आप सिमिलर की चले बात करते हैं। तो for example I cross I की मैं बात करता हूं, तो आई का मैग्नीट्यूड, आई का मैग्नीट्यूड और साइन ऑफ the angle. तो साइन ऑफ एंगल क्या होगा, आई के और आई के दरमियान एंगल जीरो होगा कि नहीं होगा, बिल्कुल होगा, इंटू एन यूनिट वेक्टर। तो अगेन देखिए साइन 0 0 आ गया, तो अगेन ये नल वेक्टर आ जाएगा।
तो इधर से आप जो है तो जनरलाइज कर सकते हैं कि I cross I is J cross J is K cross K and this is all equal to a null vector। इसके ऊपर ये कैप्स लगाया करें, मैं अक्सर जो है तो जल्दी में भूल जाता हूँ। ये सिमिलर vectors के लिए है। अब अगर आप नॉन सिमिलर या डिसिमिलर की या नॉन लाइक की बात करें, चलिए मैं डिसिमिलर लिख देता हूँ, तो उसके लिए मैं आपको रूल्स भी समझाऊंगा जी। For example I cross J है तो वो होगा आई का मैग्नीट्यूड which is 1, J का मैग्नीट्यूड is 1 और sine of the angle is 90 degrees, तो इसका मतलब है इंटू एन यूनिट vector, तो 1 इंटू एन यूनिट vector. अब देखिए ये एन यूनिट vector एक स्पेसिफिक यूनिट vector है। मैंने आपको बताया था परपेंडिकुलर होगा टू I, perpendicular होगा टू जे, परपेंडिकुलर होगा टू the plane. तो वो कौन सा यूनिट vector है जो आई के परपेंडिकुलर है? वो जे भी है, वो के भी है, लेकिन इधर जे भी है। तो वो कौन सा यूनिट vector है जो दोनों आई और जे के परपेंडिकुलर है और एक्स वाई प्लेन के भी परपेंडिकुलर है? तो वो है के यूनिट vector. तो इसको मैं लिख लूंगा जी के यूनिट vector. सिमिलरली ये आई क्रॉस जे है, फिर देखे जे क्रॉस के देखे तो 1 1 साइन ऑफ 90, ये तो मुझे जरूरत नहीं है, तो 1 एन यूनिट vector. अब वो कौन सा यूनिट vector है जो के जे और के दोनों के परपेंडिकुलर है? तो वो है जी आई यूनिट vector. समझ आई? बिल्कुल आई। सिमिलरली के क्रॉस आई से क्या आएगा जी? फिर के क्रॉस आई से फिर आपका जे यूनिट vector आएगा। अब अगर आप इसको अगर मैं इधर लिखता हूं आई क्रॉस जे से क्या आ गया? के आ गया। के क्रॉस आई से के नहीं सॉरी जे क्रॉस के से, पहले जे क्रॉस के लिख, जे क्रॉस के से जे क्रॉस के से आई आ गया और फिर के क्रॉस आई से जे आ गया। ठीक हो गया जी। अब हमने एंटी कम्यूटेटिव पढ़ा है, तो देखिए अगर मैं जे क्रॉस आई करता हूं तो माइनस के आएगा, के क्रॉस जे करता हूं तो माइनस आई आएगा और आई क्रॉस के करता हूं तो माइनस जे आएगा। समझ आई? बिल्कुल आई। अब इसको याद करने के लिए लोग किस तरह करते हैं जी? याद अगर आपने रखना है तो ये आई है, इसका परपेंडिकुलर जे है और इसका परपेंडिकुलर आउटवर्ड पर के है। एंटी क्लॉकवाइज जाए, एंटी क्लॉकवाइज अगर आप जाते हैं तो एंटी क्लॉकवाइज पॉजिटिव होता है और जो क्लॉकवाइज होता है तो वो नेगेटिव होता है। एंटी क्लॉकवाइज जाए, I cross J is K, J cross K is I, K cross I is J. Anti clockwise I cross K is minus J, K cross J is minus I, J cross I is minus K. समझ आई? बिल्कुल आई। तो ये आपको याद होना चाहिए। ये यूनिट vectors की बात हो गई। अब क्या करते हैं जी, अगर रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स फॉर्म में है, रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स फॉर्म में तो क्या करेंगे? रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स फॉर्म में, चले वो जरा लंबा होता है लेकिन करते हैं जी। रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स फॉर्म, इसका मतलब है कि आपने A को क्रॉस करना है B के साथ। मैं डायरेक्टली करूंगा जी, तो A लिखता हूं जी, क्या होगा? AXI unit vector, AYJ plus AZK, ये A given है और B given है BXI plus BYJ plus BZK। उसी तरह करें जी, एक एक को मल्टीप्लाई करते जाए, तो एक एक को करते जाए, AX into BX, AX BX I cross I plus AX into BY I cross J plus AX into BZ I cross K, ठीक है जी, K है ये। फिर प्लस AY की बारी, AY BX J cross I plus AY BY J cross J और plus AY BZ J cross K। फिर प्लस कौन सी की बारी? AZ की बारी, AZ BX K cross I plus AZ BY K cross J plus AZ BZ K cross K। ठीक हो गया, बिल्कुल ठीक हो गया। अब यूनिट vectors को आप पढ़ चुके हैं जी, तो A cross B इधर से क्या होगा? A cross B होगा जी, A cross B होगा। देखें आई क्रॉस आई क्या होता है, इधर से देखते जाए, आई क्रॉस आई जीरो है कि नहीं है? बिल्कुल है, तो ये जीरो हो गया कि नहीं हो गया? बिल्कुल हो गया। आई क्रॉस जे के के बराबर है, तो A X B Y with a K unit vector, फिर plus I cross K, I cross K जो है वो माइनस जे है, तो ये देखिए ए एक्स बी जेड और माइनस के है, तो इसको मैं इधर लिख के माइनस को और इधर के यूनिट वेक्टर लगा देता हूं, ये भी हो गया, ठीक हो गया। फिर J cross I, J cross I है तो माइनस के अगेन है, जे क्रॉस आई से माइनस के आ जाएगा। नहीं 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 नहीं, ये एक मिनट, गलती हो गई, गलती हो गई। I cross I, I cross I तो जीरो हो गया, फिर आई क्रॉस जे जो है वो के यूनिट वेक्टर हो गया, फिर आई क्रॉस के है तो आई क्रॉस के से माइनस जे आएगा, ये जे है, ये माइनस जे है, ठीक है।
A x B Z. अब देखिए ए वाई बी जेड, देखिए जे क्रॉस आई तो ये माइनस के, तो minus A Y B Z B X, B X और फिर के यूनिट वेक्टर, ठीक हो गया। अब ए वाई बी वाई है, जे क्रॉस जे जीरो है, जे क्रॉस जे जीरो है, किधर है ये है यार, जे क्रॉस जे जीरो आ गया। फिर देखिए ए वाई बी जेड और जे क्रॉस के क्या है, तो जे क्रॉस के आई है, तो प्लस आई यूनिट वेक्टर, ये भी हो गया। अच्छा A Z B X, A Z B X देखे के क्रॉस आई क्या है जी, K cross I is J, so plus J, ये भी हो गया। अच्छा A Z B Y, A Z B Y, K cross J is minus I, तो माइनस आई यूनिट वेक्टर लगा देंगे। और finally A Z B Z तो के क्रॉस के is zero. तो एक लंबा चौड़ा रिजल्ट आता है और x को कंपोनेंट्स को कंबाइन करते हैं, a cross b, देखें आई यूनिट वेक्टर वाली को कंबाइन करें, A Y B Z, A Y B Z minus A Z B Y with I unit vector, फिर प्लस होगा कि माइनस होगा, जे वाला देखे plus A Z B X और minus A X B Z into J unit vector, ठीक है। और फिर प्लस के वाले को कंबाइन करें तो ए एक्स बी वाई और माइनस ए वाई बी एक्स और इसके साथ होगा जी के यूनिट वेक्टर। तो इस तरह से आपने मल्टीप्लाई करना होगा। समझ आई जी, समझ आई। अब इसको याद किस तरह करेंगे, तो अभी मैं आपको अगर लेट से एक शॉर्टकट बताऊं, एक शॉर्टकट अगर लिख के देखे एक्स वाई जी लिख के चले तो एक्स यूनिट वेक्टर है आई, देखे ए वाई बी का जेड, फिर उसका ऑपोजिट माइनस ए का जेड बी का वाई, ठीक है। फिर अगर वाई यूनिट वेक्टर है, वाई यूनिट वेक्टर है, ठीक है, तो ए का जेड बी का एक्स माइनस ए का एक्स बी का जेड। फिर देखे के यूनिट वेक्टर है तो ए का एक्स बी का वाई और माइनस फिर ऑपोजिट ए का वाई बी का एक्स। लेकिन ये तो एक शॉर्टकट मैंने आपको बताया और इस तरीके से आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है। आपके लिए एक आसान चीज़ है जी, which is what, which is the determinant. और डिटर्मिनेंट से आप किस तरह करते हैं, देखें ए क्रॉस बी आपको गिवन है जी, और आप इस तरह करते हैं, ये 3 बाई 3 मैट्रिक्स होता है, आई जे और के। अब मेडिकल वाले कहेंगे ये स्किप कर देंगे कि हमने नहीं पढ़ा, स्किप ना करें जी, मैं पढ़ाता हूँ ना आपको यार। तो आई जे के है, अब आप इधर एक वेक्टर लिख के ए एक्स लिख के, ए वाई लिख के और ए जेड लिख के, और इधर बी एक्स लिख के, बी वाई लिख के और बी जेड लिख के, ठीक हो गए जी, बिल्कुल ठीक। अब क्या करें जी, देखें अब इस एक्स को एक्सपेंड किस तरह करते हैं, 2 by 2 expansion आपको आती है, ये आपको 3 by 3 कराते हैं जी। आई यूनिट वेक्टर है, इस रो को भी खत्म करें, इस कॉलम को भी खत्म करें, कॉलम और रो, और जो रह गया वो लिख के, तो कौन सा वाला रह गया, ए वाई रह गया, बी वाई रह गया, ए जेड रह गया, बी जेड रह गया। फिर minus sign, minus alternating sign होगा, ठीक है। जे, अब जे जिस रो में है और कॉलम में है वो खत्म करे, ये कॉलम खत्म करे, ये रो खत्म करे, तो A X B X A Z B Z, ठीक हो गया जी, बिल्कुल। अब प्लस के साइन जो है वो अल्टरनेटिंग होंगे, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव। के जिस कॉलम में है वो खत्म करे, जिस रो में है वो खत्म करे, A X B X A Y B Y। अब तो एक्सपेंशन आपको आती है ना यार, अब तो आपको एक्सपेंशन आती है, तो मैं लिखता हूं इधर से A cross B is equal to, देखें डायगोनल वाले को मल्टीप्लाई करें, ए वाई बी जेड, फिर minus off diagonal A Z B Y with I unit vector, फिर माइनस जे है तो minus A X B Z minus A Z B X with J unit vector, और फिर प्लस के है तो देखिए A X B Y minus A Y B X with a K unit vector. चलिए के यूनिट वेक्टर को साइड में लिखते हैं। तो देखिए ये फॉर्मूला आसान था कि नहीं था, तो बिल्कुल था जी। तो ये from the rectangular components form आपके पास आ गए। मजीद इसमें कुछ है कि नहीं है? है, एक दो बातें हैं। एक तो आप जो है एंगल फाइंड कर सकते हैं जी, एंगल तो ऑफ कोर्स आप फाइंड कर सकते हैं। 8th number property अगर मैं इधर लिखता हूं जी तो वो क्या होगा जी, वो एंगल होगा। और एंगल आप किस तरह फाइंड करेंगे, तो साइन ऑफ थीटा जो है वो होगा, और इसके साथ मैंने एन यूनिट वेक्टर नहीं लगाया हुआ, ये ज़रूरी है जी, ये तो वेक्टर है ना। अच्छा, तो sine of theta would be A cross B का magnitude upon what, upon the magnitude of A and magnitude of B, और थीटा जो है वो होगा sine inverse of this thing, A cross B का मैग्नीट्यूड अपॉन ए का मैग्नीट्यूड इंटू बी का मैग्नीट्यूड, ये एंगल हो गया। अब एक नाइन्थ एक बात है, लेकिन मैं वो इस वीडियो में करूं या ना करूं, बिल्कुल करूं जी, टाइम अभी है। एक नाइन्थ है कि एरिया ऑफ the plane ये आपको देता है। Number 9, magnitude of cross product gives what? Gives area of the plane covered by the two vectors. तो किस तरह आपको बताते हैं जी, ये एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। फॉर एग्जांपल ये एक vector है A, ये एक दूसरा vector है B, इनके दरमियान कोई एंगल है थीटा। तो इन दोनों को जब आप क्रॉस करेंगे और जो मैग्नीट्यूड आएगा तो वो इस प्लेन का एरिया देगा जो इन्होंने कवर किया हुआ है। फॉर एग्जांपल ये वो प्लेन है, इस ए को मैंने इधर तक एक्सटेंड किया और इस बी को मैंने दोबारा इधर ड्रॉ किया, तो ये वो ए है, ये वो बी है। तो ये जो प्लेन है जो इन दोनों vectors ने कवर किया हुआ है, तो ये एरिया हमें वो magnitude of the cross product देगा। जो एरिया है वो होगा क्या चीज, ए क्रॉस बी का मैग्नीट्यूड, जो कि बराबर होता है A B sine of theta के। समझ आई कि नहीं है? और ये जो है आप देख सकते हैं ये क्या है, this is a parallelogram, this is a parallelogram है कि नहीं है? बिल्कुल है। If theta अगर ए बी के इक्वल नहीं है, आप देख रहे हैं ना, if A is not equal to B, magnitude की बात कर रहा हूं, और theta is not equal to 90 degrees, तो ये देखिए ये एरिया जो है एरिया ऑफ पैरेललोग्राम है कि नहीं है? बिल्कुल है। पैरेललोग्राम की स्पेलिंग I hope मैंने सही लिखी है। अब अगर मैं लिखता हूं कि A equal है B के, अगर ये A है और ये B है, ये दोनों इक्वल है। देखिए अब अगर ये प्लेन मैं बनाता हूं, ये थीटा भी 90 डिग्रीज है, तो देखिए सेकंड वाला, if A का मैग्नीट्यूड इक्वल है B के और थीटा 90 डिग्रीज है, तो क्या ये मुझे एरिया ऑफ स्क्वायर नहीं दे रहा? बिल्कुल दे रहा है। और सिमिलरली आप इससे ये भी कर सकते हैं कि if A का मैग्नीट्यूड B के मैग्नीट्यूड के बराबर नहीं है और थीटा 90 डिग्रीज है, तो ये आपको एरिया ऑफ क्या देगा जी? एरिया ऑफ रेक्टेंगल देगा। ये आपको एरिया ऑफ रेक्टेंगल देगा। ये हमने मैग्नीट्यूड की बात की। एरिया, अब आप एरिया को vector इधर कंफ्यूज करेंगे जी, बाज लोग करते हैं कि एरिया, फ्लैट एरिया को हम vector लेते हैं, उसका जो डायरेक्शन है वो नॉर्मल यूनिट vector लेते हैं और रफ एरिया स्केलर होता है। तो वो जब जरूरत आएगी तो आपको समझा देंगे जी। इधर मैंने बात की the magnitude of the cross product, हम मुझे एरिया दे रहा है, मैं cross product की बात नहीं कर रहा, उसमें फिर एन यूनिट vector आएगा, ठीक है। इधर जो मैग्नीट्यूड है उस cross product का वो मुझे वो एरिया दे रहा है जो ये दोनों प्लेन्स कवर कर रही है।
ठीक हो गया कि नहीं हुआ? तो मज़ीद इसमें मेरे ख्याल में तो कोई बात नहीं है जी। मैं देखता हूँ कि अगर कुछ बात है तो मैं बताता हूँ, वरना तो नहीं है यार। मेरे ख्याल में यहीं पे इसको ख़त्म करते हैं, मेरे ख्याल में यहीं पे इसको ख़त्म करते हैं। और इसके ऊपर हमने क्वेश्चंस नहीं किए हैं cross product के ऊपर, तो एक next video मैं बनाता हूं इसके ऊपर। एक तो वो बुक एग्जांपल और असाइनमेंट के ऊपर होगी, और फिर इसके अलावा एक वीडियो होगी जिसमें मैं ज़रा सा इसमें entry_test questions या फिर जनरल जो कुछ क्वेश्चंस इसमें से आ सकते हैं वो हम करेंगे जी। ठीक है, I hope ये आपको समझ आ गई होगी। परपेंडिकुलर vectors का जो है वो मैक्सिमम होता है, पैरेलल का ज़ीरो होता है, और रेक्टेंगुलर कंपोनेंट फॉर्म में भी मैंने आपको बता दिया। और ये अगेन एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है कि magnitude of the cross product. अगर इसके साथ आप मुझ पर फिगर बनवाना चाहते हैं तीसरे वाले के साथ, तो ये देखिए ये ए है और बी थोड़ा सा बना दे, बड़ा बना दे, तो ये अगेन बी और ये अगेन ए, ये एक रेक्टेंगल, ऑल्दो दिख नहीं रहा, चले मैं थोड़ा सा इसको बड़ा कर देता हूं ताकि ये आपको दिख जाए कि ये एक रेक्टेंगल ही है। तो जो मैग्नीट्यूड होगा वो इस एरिया को मुझे बताएगा। ठीक है जी, यहाँ पे वीडियो को ख़त्म करता हूँ जी। आपसे मुलाकात होती है अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।